एजुकेशन को कवर करते हैं। सबसे पहले न्यू दिल्ली के पॉइंट को देखिए। जेएनयू ने किसे मानद डॉक्टरेट उपाधि से सम्मानित किया? सामिया सुलू हसन। कंट्री है तंजानिया, वहाँ की प्रेसिडेंट है सामिया सुलू हसन। इनको डॉक्टरेट उपाधि से सम्मानित किया गया था। अब देखते हैं दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल हैं और गवर्नर है यहाँ के विनय कुमार सक्सेना। इंडिया ने मेजबानी की थी दिल्ली में फोर्टी सिक्स पेटा ट्रेवल मार्ट की। पेटा से पैसिफिक एशिया ट्रेवल एसोसिएशन, जिसका नाम में भी है ट्रेवल और टूरिज्म को पैसिफिक एशिया में कैसे बढ़ावा मिलेगा, उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर क्या डेवलप करना होगा, उसके बारे में डिस्कस करता है, उस पर काम करता है। इसके अलावा दिल्ली में ही सेवन्थ इंडिया मोबाइल कांग्रेस का उद्घाटन हुआ था। ये हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया था। ये सभी पॉइंट पहले डिस्कस कर चुके हैं। सभी को राम राम। करंट अफेयर की Haalfilhaal सीरीज में आपका स्वागत है। इसमें हम मैप्स और topic wise current affair cover कर रहे हैं। आज हम अक्टूबर मंथ के नेशनल टॉपिक को कवर करेंगे। स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, सभी सरकारी स्कूलों में स्मार्ट क्लास की सुविधा देने वाला उत्तर प्रदेश का पहला जिला बरेली है। उत्तर प्रदेश के सीएम है योगी आदित्यनाथ और यहाँ के गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। यूपी के भी जो पॉइंट पहले डिस्कस कर चुके हैं वे देखते हैं। यहाँ पर जो गीता प्रेस गोरखपुर में 2021 का गांधी पीस प्राइज भी गीता प्रेस को मिला था और इनके ट्रस्टी बैजनाथ, इनका निधन अक्टूबर मंथ में हुआ है। इसके अलावा गंगा डॉल्फिन को, जो हमारी नेशनल एक्वेटिक एनिमल है, उसको उत्तर प्रदेश ने भी राज्य जलीय जीव का दर्जा दिया है। और मिशन महिला सारथी योजना, इसे यूपी ने स्टार्ट किया, उत्तर प्रदेश ने, योगी आदित्यनाथ जी ने स्टार्ट किया था अयोध्या से। और यहाँ पर इक्यावन बसों को शुरू किया था उस दिन, जिनके कंडक्टर और ड्राइवर महिलाएं हैं। महिलाओं का सशक्तिकरण करने के लिए ये योजना शुरू की है। इसके अलावा स्वस्थ त्यौहार स्वस्थ त्यौहार अभियान शुरू किया था, जिसके तहत मंदिरों और उसके आसपास के क्षेत्रों में त्योहारों पर जो कूड़ा करकट हो जाता है उसकी साफ सफाई के लिए ये अभियान शुरू किया गया था। नेक्स्ट तेलंगाना के पॉइंट को देखते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने समक्का सरक्का जनजातीय विश्वविद्यालय खोलने की घोषणा की। तेलंगाना में ये जनजातीय विश्वविद्यालय खोलने की घोषणा की है। इससे पहले सरकार ने दो और केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय बनाए, सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी, एक मध्य प्रदेश में जिसका नाम है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय, ये एमपी के अमरकंटक में है। इसके अलावा सेकंड ट्राइबल यूनिवर्सिटी आंध्र प्रदेश में जिसका नाम है आंध्र प्रदेश केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय, आंध्र प्रदेश के विजयनगर में है ये। तेलंगाना की बात करें तो तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद है। हैदराबाद को सिटी ऑफ पल्स भी कहा जाता है। 2014 में तेलंगाना को आंध्र प्रदेश से अलग करके बनाया गया था, पहले ये आंध्र प्रदेश में ही था।
तेलंगाना के सीएम है रेवंत रेड्डी और यहाँ के गवर्नर हैं तमिलिसाई सौंदर्यराजन। नेक्स्ट देखते हैं न्यू लिटरेचर फेस्टिवल 2023 आयोजित किया गया, बेंगलुरु में किया गया। बेंगलुरु कर्नाटक की कैपिटल है और कर्नाटक के सीएम सिद्धारमैया जी हैं और यहाँ के गवर्नर हैं थावरचंद गहलोत। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं उम्मीद U double M double E D दिशा निर्देश किस मंत्रालय ने जारी किए? शिक्षा मंत्रालय ने जारी किए हैं। उम्मीद से मतलब है understand, motivate, manage, empathise, empower और डी से डेवलप। स्कूल में जो स्टूडेंट सुसाइड करते हैं उनको सुसाइड करने से बचाने के लिए यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने कुछ गाइडलाइंस रिलीज की। उस गाइडलाइंस का नाम उम्मीद है। हमारे एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान है। हेल्थ टॉपिक को और कवर कर लेते हैं। फर्स्ट पॉइंट है पैट 46 क्या है? यह एक एंजाइम है। पैट का मतलब है पॉलीइथाइलिन टेरेफ्थलेट। देखो जो प्लास्टिक की बोतलें बनती हैं जिससे प्लास्टिक का पोल्यूशन काफ़ी बढ़ रहा है, वे पैट से बनती है और इसी पैट को ख़त्म होने में मतलब डिकम्पोज होने में कई साल लग जाते हैं, जिस वजह से पोल्यूशन बढ़ता है। इसी पैट को डिग्रेड करने के लिए एक एंजाइम की खोज की है पैट 46। ये पैट से बनी हुई जो प्लास्टिक बोतलें होंगी, जो भी सामान होगा प्लास्टिक का, उसको डिग्रेड कर देगा। डब्ल्यू एच ओ ने मलेरिया से बचाव के लिए R twenty one matrix M vaccine की सिफारिश की। इसका निर्माण किया है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और serum institute of India S I I. ये दूसरी वैक्सीन होगी जिसे डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव किया है। जो फर्स्ट वैक्सीन थी जिसे डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव किया था उसका नाम था R T S S oblique A S zero one. इस वैक्सीन को पहले अप्रूव किया था और R twenty one matrix M vaccine को अफ्रीका के जो तीन कंट्रीज हैं, घाना, नाइजीरिया और बुर्किना फासो, यहाँ पर यूज करने के लिए मंजूरी दे दी है। मलेरिया प्लास्मोडियम पैरासाइट से फैलता है और इंसानों में फीमेल एनाफिलिस मस्किटो के इन्फेक्ट होने की वजह से फैलता है। इसके अलावा और भी रीजन से फैल सकता है, जैसे इन्फेक्टेड ब्लड हो वो डोनेट कर दे, कोई उसको रिसीव कर ले तो उस वजह से ही फैलता है, या फिर ऑर्गन ट्रांसप्लांट करने की वजह से भी फैलता है अगर वो प्लास्मोडियम पैरासाइट से इन्फेक्टेड है तो। इसके अलावा जब लोग सीरिंज एक्सचेंज भी करते हैं तो उस वजह से भी फैलने के काफ़ी चांसेस हो जाते हैं। गवर्नमेंट का टारगेट है 2030 तक इंडिया को मलेरिया फ्री कर देना, मलेरिया मुक्त भारत बनाना है। डब्ल्यू एच ओ सात अप्रैल 1948, 1948 को फंक्शनल हुआ था। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा, जो स्विट्जरलैंड में है, वहाँ पर है। डब्ल्यू एच ओ के director general doctor Tedros Adhanom Ghebreyesus. S I I serum institute of India, इसके सी ई ओ अदार पूनावाला है।
ग्लोबल हेल्थ इनोवेशन फेलोशिप ये किसके सहयोग से शुरू की गई? W I P O, World Intellectual Property Organization, साथ ही D B T, Department of Biotechnology and Ministry of Science and Technology, इन्होंने मिलकर शुरू की है Global Health Innovation Fellowship. Union Minister of Science and Technology Doctor Jitendra Singh है, इन्होंने ग्लोबल हेल्थ इनोवेशन फेलोशिप को लॉन्च किया, जिससे मेडटेक स्टार्टअप्स और यंग इनोवेटर प्रमोट हो। नेक्स्ट है विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन W O A H, World Organization for Animal Health, इसने भारत को किससे मुक्त घोषित किया? बर्ड फ्लू से मुक्त घोषित किया है। बर्ड फ्लू एक वायरस होता है, एच थ्री एन टू नाम का वायरस होता है। इसमें ज़्यादातर जो कंफ्यूजन रहता है, कई बार क्वेश्चन आ जाता है एच थ्री एन टू किस वायरस का नाम है, तो दो ही आते हैं, बर्ड फ्लू या फिर स्वाइन फ्लू, उससे इसका कंफ्यूजन होता है। स्वाइन फ्लू जो वायरस है वो होता है एच वन एन वन। देखो एच आप ट्रिक से याद कर सकते हो, एच का मतलब हैन, जिसमें हैन ज़्यादा है वो बर्ड फ्लू रहेगा, और जिसमें H N, H one N one है वो स्वाइन फ्लू रहेगा, हैन कम है या फिर बराबर है, ठीक है। H three N two bird flu, H one N one swine flu. इस लेक्चर के लिए इतना ही।
अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो हमारा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। Thank you. जय हिंद, जय भारत।